डॉक्टर मिकाओ उशु की कहानी बदल नहीं सकती, नहीं डॉक्टर हयाशी या श्रीमती ताकता जैसे पात्र बदल सकते हैं। रेकी शब्द दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, रे तथा की। रे शब्द का अर्थ सार्वभौम ब्रह्मांड तथा की शब्द का अर्थ ऊर्जा है। बोडोबास्की तथा शालिला शेरामन द्वारा लिखित ये एक अलग तरह से समझाई गई रेकी की पूरी व्याख्या है। ब्रह्मांड ऊर्जा इस ब्रह्मांड के आदिकाल से ही हमारे बीच विद्यमान है। हजारों वर्ष पहले तिब्बत वासियों ने आत्मा, ऊर्जा तथा जगत पदार्थ के बारे में गूढ़ चिंतन किया। इन लोगों ने इस ज्ञान को अपने शरीर तथा अपने होने वाले विकार दूर करने, आत्माओं को परस्पर मिलाने तथा एकात्म भाव में जुड़ने की दिशा में इस्तेमाल किया। इस ज्ञान को रहस्य विद्या में सुरक्षित रखा गया है। बहुत कम लोग, प्राय पुजारी वर्ग या धार्मिक गुरुओं के पास यह विद्या उपलब्ध थी। ये पुजारी गुरु मौखिक रूप से अपने शिष्यों को यह विद्या सिखाते थे। यदि डॉक्टर मिकाओ युसुई उन्नीसवीं सदी में इस तथ्य का पता नहीं लगाते कि ढाई हजार वर्ष पूर्व संस्कृत सूत्रों में हजारों वर्ष पुरानी यह परंपरा मौजूद थी, तो ये रेकी विद्या हमेशा लुप्त हो जाती। ब्रह्मांड ऊर्जा रेकी को ऐसी शक्ति के रूप में परिभाषित किया गया है जो सभी पदार्थों में विद्या होकर सक्रिय रहती है। रेकी की ये पद्धति एकदम सरल तथा प्राकृतिक चिकित्सा ही नहीं, अपितु यह सार्वभौमिक जीवन ऊर्जा को अंतरित करने का सर्वाधिक प्रभावशाली तरीका भी है। जब किसी व्यक्ति का इस ऊर्जा से तालमेल किया जाता है, तब वह जीवन भर के लिए रेकी का माध्यम बन जाता है। मनुष्य के शरीर में लगभग एक खरब कोशिकाएं हैं। इनमें एक लाख विभिन्न जीन्स होते हैं। इनमें दीर्घ दीर्घाकार मतलब लंबी, चक्राकार डी एन ए की श्रृंखलाएं होती है। प्रत्येक सूक्ष्मदर्शी लघु कोशिका के भीतर हमारे शरीर की कुल अनुवांशिक संरचना के प्लान होते हैं।
यदि हम इन चक्राकार श्रृंखलाओं को खोलकर जोड़े तो इनकी लंबाई लगभग बारह हजार करोड़ किमी से भी अधिक होगी। यह लंबाई पृथ्वी और सूर्य के बीच विद्यमान दूरी से आठ गुना है। तब भी आश्चर्यजनक तथ्य यह है कि डी एन ए अणुओं की श्रृंखलाएं मात्र अखरोट जितने आकार में सिमट जाती हैं। अब हम जीवन के समस्त रूपों में व्यस्त इस ऊर्जा की व्यापकता पर विचार करते हैं। रूप, आकृति, प्रदायिनी, यह प्रज्ञा शक्ति कितनी महान है। हमारे मस्तिष्क में अनेक प्रश्न उठते हैं। क्या भौतिकवादी दृष्टिकोण के समान हमारा जीवन और ब्रह्मांड मात्र संयोगी की कड़ी का एक निर्माण है? क्या जड़ पदार्थ से चेतन पदार्थ उत्पन्न हो सकता है? क्या इसमें आत्मा का वास हो सकता है? आत्मा? यहां तक कि वैज्ञानिक भी इन प्रश्नों के जल में उलझे हुए हैं। इस प्रकार अंत में यही परिणाम निकलता है कि किसी परम प्रज्ञा शक्ति का अस्तित्व है। एक ऐसे सर्वव्यापी आत्मा जो निरंतर स्वयं में से इस ब्रह्मांड सृष्टि का सृजन करती आ रही है। परम गुरुत्वाकर्षण सिद्धांत में आत्मा सापेक्ष पूर्णतः मर्यादित एवं संतुलित अस्तित्व का वर्णन किया गया है। यह शुद्ध रूप में प्रज्ञाजन्य सत्ता है जो समस्त सृजन शक्ति का आधार है। बुद्धिमान व्यक्ति प्रायः ऐसी कहानियां सुनाते हैं जिनमें उस चेतन अवस्था का वर्णन किया जाता है जिससे जीवन की उत्पत्ति से जुड़ी स्थितियां पैदा होती हैं। चेतन अवस्था की यह ऊर्जा सभी पदार्थों में विद्यमान होती है। यह सार्वभौमिक ऊर्जा है। रेकी पद्धति से किसी व्यक्ति का उपचार करते समय यह ऊर्जा घनीभूत होकर हमारे हाथों से प्रवाहित होती है। संक्षेप में रेकी का समग्र प्रभाव पड़ता है। यह अस्तित्व के सभी स्तरों तक पहुंचकर इन विभिन्न स्तरों में संतुलन लाने का प्रयास करती है। यह चिकित्सक इस ऊर्जा का मात्र माध्यम होता है, क्योंकि उसके हाथों में स्वयं का ऊर्जा बल्ब। यह एक ऐसी ब्रह्मांड ऊर्जा है जिससे रेकी का यह माध्यम दृढ़ तथा सामंजस्यपूर्ण बनता है। प्रेम के समान रेकी भी एक एहसास है। प्रेम ही ऐसी शक्ति है जो हमें इस पूरी पूरी सृष्टि के साथ एकात्म भाव से मिलाती है। प्रेम में ही आत्मा का मूल व्यास होता है।
व्यापक अर्थों में रेकी चिकित्सा पद्धति है। इससे शरीर के विकारों का ही नहीं बल्कि आध्यात्मिक विकास भी किया जाता है। रेकी चिकित्सा पद्धति का धर्म भूत, प्रेत, रहस्य विद्या, तंत्र मंत्र से कोई वास्ता नहीं है। ना ही यह सम्मोहन विद्या है और न ही कोई अन्य मनोवैज्ञानिक तकनीक। आज रेकी की पुनः खोज से इलाज की ऐसी तकनीक का जन्म हुआ है जहां न तो रोगी को कोई दवा दी जाती है, न कोई प्रार्थना की जाती है, फिर भी अनुकूल परिणाम सामने आते हैं। रेकी से हमारा शरीर के भीतर प्रस्तुत शक्ति का विकास होता है तथा हम बेहतर इंसान बनते हैं।